Hello my dear students, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। बेसिकली यहाँ पे मैं आपको दो बातें बताने के लिए आया हूँ। जैसा कि आप लोगों का ट्यूसडे को पेपर है, तो ये दो बातें जो होगा वो ट्यूसडे पेपर से रिलेटेड ही है। तो सबसे पहली बात ये है कि जैसा अकाउंट का पेपर है तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ कि 90% रेडी होंगे आज तक में लेके, बाकी का 10% वो धीरे धीरे कल तक के लिए कर लेंगे। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो कहीं ना कहीं बेचारे वीक पड़ जाते हैं, या जिनका रिवीजन जो है वो थोड़ा सा वीक पड़ जाता है, या कुछ टॉपिक्स में डाउट रह जाता है, या जो रिवीजन कर चुके हैं 90% फिर भी उनको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डर लगता है। तो ऐसे सारे स्टूडेंट्स के लिए मैं सिंपल वर्ड में यूज़ करूँ, ए टू जेड जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं सारे स्टूडेंट्स के लिए मैं कुछ पॉइंट्स लेकर आया हूँ। और वो ये है कि उनके लिए मैंने देखो, अ, मैं ये नहीं बोल सकता कि मैंने रिसेंटली सब कुछ किया है, ये मैंने थ्रू आउट the period जब से मैं यूट्यूब पे हूँ एक्चुअली थ्रू आउट the period मैंने थोड़ा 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 करके कहते हैं ना इंस्टॉलमेंट बेस पे काम किया था, कंटिन्यूसली कभी नहीं हो पाया था। तो अभी क्या है कि ठीक है जो है एटलीस्ट इतना है कि आप लोग, आप लोगों की उससे हेल्प हो जाएगी। तो क्या क्या चीज़ें हैं मैं आपको बता देता हूँ, आप एक बार देख लेना, अगर आपको इश्यूज होते हैं तो ज़रूर देख लेना। मतलब कैसा है कि एटलीस्ट कहते हैं ना, ना मामा से काना मामा बेटर, और डायलॉग है ना इंग्लिश में, nothing is, something is better than nothing, तो आपके लिए वो थोड़ा हेल्पफुल हो जाएगा। तो क्या क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले कहाँ मिलेगा वो बता देता हूँ। मतलब कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपके लिए किए थे, आपके लिए प्रोवाइड किया था, वो उन सारी चीज़ों का जो, अ, कहते हैं ना कि लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मतलब इन शॉर्ट ये वीडियो बनाने का मेन टारगेट यही है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है इस स्पेसिफिक टॉपिक सर्च करने में, कि मैंने कहा ना थ्रू आउट the मेरा जो अभी तक टाइम पीरियड बीता यूट्यूब पे, मैंने थ्रू आउट the period बनाई, एक दिन में नहीं किया है मैंने, ना ही मैं ऐसा बोल सकता कि मैंने एक साल में सब कुछ किया है। तो ये थोड़ा सा एक इशू है, इस वजह से बच्चों को वीडियो ढूंढने में दिक्कत होती है। और मैं इस चीज़ को बहुत कहता ना मैं क्लियरली एक्सेप्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे भी पता है थ्रू आउट the period अगर मैंने काम किया है तो बहुत दिक्कत होगा स्टार्टिंग की वीडियोस देखने में, सर्च करने में, और उस टाइम पे तो सर्च में नाम भी नहीं आता था, और अभी भी वो वीडियोस तो नहीं आते, मैंने खुद ट्राई किया है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप सारी चीज़ें कैसे ढूंढ सकते हो और क्या-क्या चीज़ें मैंने प्रोवाइड की है। तो जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना तो सबसे पहले आपको मार्च 2022 का पेपर, ये जो सॉल्यूशन हुआ था, I mean paper हुआ था ना, उसका एमसीक्यू सॉल्यूशन मैंने प्रोवाइड किया है मार्च 2022 यानी लास्ट ईयर वाला, जिस-, जिसमें टोटल 20 एमसीक्यूज है, आप उसको बढ़िया से कर लेना। फर्स्ट ये हो गया। सेकंड ये है कि अगर आपको अभी भी कुछ रिवीजन बाकी है तो IMPORTANT QUESTIONS के भी मैंने लिंक प्रोवाइड कर दिया, जो ब्लूप्रिंट है आपका IMPORTANT QUESTIONS है उसका भी मैंने लिंक प्रोवाइड कर दिया, तो वो देख सकते हो, आपको आइडिया लग जाएगा एटलीस्ट कौन कौन से क्वेश्चंस को तो कवर करना ही करना है। थर्ड ये है कि अगर आपको और भी एमसीक्यूज करने हैं, और भी मतलब 110 प्लस यानी 117 एग्जैक्टली, बट मैं 110 बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है कि 117 है कि नहीं है, मैंने अभी रीचेक नहीं किया, मैंने बस वीडियो का लिंक देखा और उसको कॉपी कर दिया है।
राइट। तो 117 मैंने, अ, जो है एमसीक्यूज मैंने प्रोवाइड किया था, और ये जो 117 एमसीक्यूज है मैं अगर आपको बताऊं तो ये सारे एमसीक्यूज मैंने बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया है। फॉर एग्जांपल के तौर पे अगर कोई क्वेश्चन है उसका आंसर मान लो ए होने वाला, तो मैंने ये भी बता दिया है कि ए क्यों होगा, बी क्यों नहीं होगा, सी क्यों नहीं होगा, डी क्यों नहीं होगा, और कौन से सिचुएशन में बी सी डी पॉसिबल है। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब उसमें आपकी थियोरी कवर हो जाएगा, उसमें आपका 1 मार्क्स का पॉइंट कवर हो जाएगा, तो ये सारी चीजें कवर हो जाएंगी, तो इसलिए वो देख लेना। उसके बाद एमसीक्यू हो गया, आपका ब्लूप्रिंट हो गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, और 2022 का एमसीक्यू हो गया। इसके बाद मैंने एक लिंक प्रोवाइड किया जिसमें लिखा हुआ है class twelfth full syllabus. Class twelfth full syllabus में आपको पूरे अकाउंट का सिलेबस मिल जाएगा। पूरे अकाउंट का मतलब पार्ट 1 पूरा, पार्ट 2 पूरा। अब उसमें लगभग 97 वीडियोस हैं, उसमें भी ढूंढने में अगर दिक्कत होती है तो उसमें भी मैंने एक, अ, उसमें भी कुछ कहते हैं ना सेपरेट किया है। सेपरेट क्या किया है, हर चैप्टर का, जैसे chapter number 1 introduction to partnership, उसका एक अलग प्लेलिस्ट बना दिया। चैप्टर नंबर 2, अ, जो आपका फाइनल अकाउंट था ये पार्टनरशिप का, वो मैंने अलग बना दिया है। चैप्टर 3 गुडविल, उसका मैंने अलग बना दिया। रीवैल्यूएशन, अ, रिकंस्ट्रक्शन का मैंने अलग बना दिया। एडमिशन का अलग, रिटायरमेंट का अलग, फिर डिसोल्यूशन का अलग, share, debenture, final account, company final account, फिर analysis of, analysis of financial statement, फिर, अ, कौन सा था ratio analysis and the cash flow statement. यानी ईच एंड एवरी चैप्टर का एक अलग अलग मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आपको बस करना क्या है कि उस प्लेलिस्ट में जाना है, वो सीरीज वाइज ही मैंने क्या 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे ही मैंने रखा हुआ है। तो आपको बस क्या करना है कि उस जो भी प्लेलिस्ट में यानी जो भी चैप्टर्स में डाउट है उसमें जाओगे, क्लिक करोगे तो आपको वीडियोस दिख जाएंगे। आपको जो टॉपिक पे डाउट है आप उस टॉपिक पे देख सकते हो, ठीक है। ये उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको प्रॉब्लम है, जिनको रिवाइज करना है, सभी स्टूडेंट्स के लिए एक्चुअली हो जाएगा। आपके पास इनफ टाइम है, इसलिए आप इसका यूटिलाइज कर सकते हो। दूसरी जो मुझे बात आपको बतानी थी वो ये बतानी थी कि, अ, मुझे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोले कि सर थोड़े बहुत डाउट है, क्या आप एक्सप्लेन कर सकते हो। मैंने उनसे कहा कि आप मुझे डाउट बता दो, मैं उसका एक वीडियो रिकॉर्डिंग करके अपलोड कर दूंगा। तो उन्होंने कहा कि सर नहीं, ऐसे नहीं करना है, एक्चुअली हम लोगों को सर थोड़ा ज़्यादा इशू हो रहा है, तो अगर आप लाइव क्लास ले पाओ तो ठीक होगा। तो मैंने बहुत सोचा इस बारे में, तो मैं सोचा कि चलो एक बार ट्राई मारते हैं। एक्चुअली देखो इश्यूज हैं इसलिए मैं, अ, हर बार मना करता था। अब देखते हैं कि मैं एक बार कोशिश करूंगा, अगर सक्सेसफुल हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो भी मैं जो आपके डाउट्स होंगे मैं उनका कैसे ना कैसे आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो आपको जो भी डाउट है, आपको जो भी मन में क्वेश्चंस हैं या किसी टॉपिक में डाउट है, कोई थियोरी में प्रॉब्लम हो रही है, किसी चैप्टर में स्पेसिफिक क्वेश्चन को जानना है कि सर ये कैसे सॉल्व करते हैं, तो सारे जितने भी मतलब जितने भी मतलब जितने भी डाउट हैं, सारे डाउट्स आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं सारे नोट डाउन कर लूंगा। और जब मैं लाइव सेशन लूंगा, अगर ले पाया तो, वैसे मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ लाइव सेशन लेने की, क्योंकि मेरे लैपटॉप में एक्चुअली सपोर्ट नहीं करता है, मेरा लैपटॉप एक्चुअली स्टूडेंट लैपटॉप है, तो इस वजह से थोड़ा सा कहते हैं ना कि वो वीडियो कंटिन्यूसली रिकॉर्डिंग नहीं कर सकता है, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं उनसे मैंने बात की है, अगर मुझे अरेंजमेंट हो जाता है तो डेफिनेटली मैं लाइव क्लासेस लूंगा, उसका आपको ये टेंशन नहीं है। मैं आपको कल शाम तक ही इन्फॉर्म, कल शाम तक नहीं, एक्चुअली मैं कल आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। तब तक आप एटलीस्ट डाउट तो अपना देते रहो ना, कहते कुछ नहीं कर रहे हो, इससे एटलीस्ट जो डाउट है वो देते रहो, थोड़ा बहुत तो मैं कर ही दूंगा ना कुछ ना कुछ। तो आप अपने जितने भी डाउट्स हैं वो सारे डाउट्स बता देना, मतलब कमेंट में कर देना, मैं सभी डाउट्स का एक प्रॉपर लाइव सेशन ले लूंगा, वो भी शाम को कल सात साढ़े सात के आसपास, जो भी है टाइमिंग सारा मैं इन्फॉर्म कर दूंगा कल आपको, कल मॉर्निंग तक मैं आपको सारा इन्फॉर्म कर दूंगा। तो जो भी डाउट्स होंगे आप बताते जाना, मैं लाइव क्लास लेके आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा, ठीक है। और ये मुझे लगता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की इसमें हेल्प हो जाएगी और मुझे भी मजा आएगा लाइव सेशन लेने में। ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं मजा आएगा, मुझे तो लाइव पढ़ाने में ही ज़्यादा मजा आता है, देखने को मिलता है कि कौन क्या रिएक्शन दे रहा है, वो सारी चीज़ें उसी में असली मज़ा है। ये तो ऑनलाइन तो चलो ठीक है, लॉकडाउन की वजह से थोड़ी अब आदत हो गई है, लेकिन मुझे असली मज़ा तो कहते हैं ना कि ये लोगों के साथ ही आता है, जो सच्चाई है वो आपने भी फील किया होगा, ठीक है। तो यही सारी बातें आपको बतानी थी और उम्मीद करता हूँ कि मैं आपका जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छे से चल रहा होगा। स्टिल अगर कोई प्रॉब्लम, कोई इशू है तो आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बता देना, ठीक है। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much and have a good day.